नवुदे प्लस टाइन्स के सभी दर्सकों को मेरा प्यार भरा नमशकार मैं हूं सिल्पी सेन आए डालते हैं गुंदेलकंड शेतरी की इस तादतरिंग खबर पर एक नजर मद्य प्रदेश के जलस सिपुरी के करेरा में मंगलवार की रात बदमासों ने एक दुस्साहसिग घटना को अन्याम देते हुए एक प्राइवेट कमपनी के ATM को बिलास्ट कर लूटने का प्रयास किया लेकिन तेज धमाके की आवाज सुनकर बदमास हिम्मत नहीं जुटा पाए और बिखरे हुए नोटों को वहीं छोड़ कर भाग गए बिलास्ट से चित्रे चित्रे हुए ATM के पास सूशना पर पहुंची पुलिस ने जमीन पर पड़े नोटों को समेटा प्राप्त जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि अग्याद बदमासों ने मंगलबार की रात करेरा के पुराना बस स्टेंड पर इस्थित्थ एक प्राइवेट कमपनी के ATM को बलास्ट करने के बाद लूटने का प्रयास किया लेकिन तेज धमाके की आवाज और पुलिस के आने के डर से बदमास रुपए लिये बिना ही वहां से भाग गए बाद में सूचना पर पहुँची पुलिस ने बिखरे हुए नोटों को समेटा नोटों की कीमत 6,72 रुपए बताई गई है यह भी बताया जा रहा है कि करेरा नगर में लगातार पुलिस गस्त में लापरवाही के कारण चोरियों की घटनाए बढ़ रही है इसलिए बदमासों ने पुलिस गस्त ना होने का फायदा उठा कर बिखत रात्री ATM को ही बिसपोर्ट से उड़ा कर लूटने का प्रयास किया नबोदय पलस टाइम्स के लिए करेरा से संजय गुपता बलईया की रिपोर्ट वो व्यज़ों का उनने अरूपियों की आउसमें तो नहीं कि पैसा था अपने कपेज में ले लिया कितना रखम थी इसमें और कितने यह गटना है धाई तीन बजे की रखम के बारे में तो अपने इस पश नहीं कर पाएंगे लेकिन पुलिस को छे लाग बातर जार पाट सो रुपे मिल गए हैं वह अपना कबजी मिलेंगी अब जो बैंक वालों से जिनके एटिया में उनसे ब एटियम को समों को चेक कर लेते हैं बस यही है रात त्री में कहीं एटियम हों पर गाड नहीं लगे रहते हैं बुंदेलखन और देश प्रदेश की ताजतर इन खबरों से लगातार जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल नवोदर प्लस टाइम्स को सब्सक्राइब कीजिए और लेटिस न्यूज के नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन पर क्लिक कीजिए